Hello friends, welcome back to my channel. गर्मियों के मौसम में सबको ठंडा ठंडा पीने की तलब रहती है और वो भी हेल्दी और टेस्टी घर पर तैयार हो जावे चुटकियाँ बजाते से ही। तो क्यों ना अपन बनाना शुरू करते हैं। एक वीडियो में आपको दो ड्रिंक मिलेंगे। आप हमारे साथ अंत तक जुड़े रहें। अभी तक आपने Pragya's kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले अपन मिंट कुकुम्बर ड्रिंक तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये दो कुकुम्बर और कुछ पुदीने की पत्तियाँ और और ये एक लेमन लिया है। कुकुम्बर को मैंने छील लिया और पुदीने के मैंने डंठल हटा दिया और नींबू को कट कर लिया। अब Refreshing drink तैयार करने के लिए मिक्सी के जार में कुछ पुदीने की पत्तियाँ और कुकुम्बर को पीसेस में कट करके डाल देते हैं। मैंने यहाँ पर वन एंड हाफ कुकुम्बर लिए है और हाफ को मैंने अभी साइड में रखा है और नींबू का रस भी मैंने इसमें डाल दिया है। इसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए वन टीस्पून जितना काला नमक और वन फोर टी स्पून जितना ये भुना पीसा जीरा लिया। आप यहाँ पर काली मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। मिक्सी में बिना पानी के मैंने घुमाया। अब तैयार पेस्ट में चिल्ड वाटर जो कि मैंने दो ग्लास पानी डाला है, बस ये अपना तैयार हो चुका है। एक बार इसको फिर से मैंने ब्लेंड किया। अब सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पर ये कुकुम्बर को एकदम पतली स्लाइस में इस तरीके से कट किया है और इसको ग्लास में रख दिया है। अब कुछ मिंट लीफ और ये लेमन की एक स्लाइस। अब तैयार जूस इसके अंदर डाल देते हैं। बहुत ही Refreshing drink बनकर तैयार हुआ है। आप इसको सुबह सुबह पिएंगे तो आपको वेट लॉस में भी ये हेल्प करता है। इस जूस को आप कभी भी पी सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आप इसको सुबह सुबह पिए, क्योंकि इसमें अपन ने जो भी चीज़ यूज़ करी है वो सब बहुत ही हेल्थ बेनिफिट्स वाली है। तो नेक्स्ट ड्रिंक भी बहुत ही टेस्टी और हेल्दी तैयार होने वाला है। नेक्स्ट है लेमनेड, जो कि अपन पुदीने के साथ तैयार करने वाले हैं। यहाँ पर मैंने दो नींबू को कट कर लिया और कुछ पुदीने की पत्ती को डंठल हटा दिया। मिक्सी का जार लिया है और इसके अंदर ये कुछ पुदीने की पत्तियाँ और नींबू का रस डाल दिया है। अब इसके अंदर आप चाहें तो नमक डालें, वरना बिना नमक के और बिना चीनी के भी ये ड्रिंक बहुत ही टेस्टी बनने वाला है, क्योंकि अपन इसके अंदर एक ऐसी चीज़ डालेंगे तो दोनों की छुट्टी होने वाली। अब मैंने यहाँ पर ये हाफ टी स्पून जितना काला नमक और वन फोर टी स्पून जितना ये भुना पिसा जीरा पाउडर लिया है। यहाँ पर आप चीनी चाहे तो डालें, वरना आप गुड़ भी डाल सकते हैं। मेरे चैनल पर गुड़ से लेमनेड कैसे तैयार करें उसकी रेसिपी आप ज़रूर देखें। और मैंने यहाँ पर वन टीस्पून जितनी चीनी डाली है और एक ग्लास भर के ये चिल वाटर लिया है और मिक्सी में इसको मैंने थर्टी सेकेंड के लिए घुमाया और ये अपना Refreshing lemonade बिल्कुल तैयार हो चुका है। सर्व करने के लिए मैंने एक ग्लास लिया है।
और जो जूस बना के अपन ने तैयार रखा है, इसके अंदर डालने से पहले कुछ आइस क्यूब और पुदीने की पत्तियाँ और ये जूस तैयार इसके अंदर डाल देते हैं। अभी आप वीडियो अंत तक देखें क्योंकि अभी तक मैजिक इंग्रेडिएंट नहीं आया है जो कि इसकी रिफ्रेशिंग को बढ़ाने वाला है। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होने वाला है। अब इसके अंदर अपन ऐड कर देते हैं ये स्प्राइट। आप चाहे तो स्प्राइट लें या फिर सोडा ऐड कर सकते हैं। बस ये अपना तैयार हो चुका है। मैंने यहाँ पर ये थोड़ा सा स्प्राइट डाला और इसका टेस्ट इतना अमेजिंग हो गया, आपको यकीन नहीं होगा। आप एक बार ये डाल कर देखें, आपको बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट करके बताएं। अमेजिंग सी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को आप जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thanks for watching. मिलते हैं इसी तरीके की रिफ्रेशिंग रेसिपीज़ के साथ।